हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। Class-12th Chemistry Ncert में 2025 का न्यू बैच जो स्टार्ट है बच्चों, जिसमें आज का टॉपिक है मोलरता अथवा ग्राम अणुकता, Molarity क्या है, ठीक है, इसके बारे में चर्चा करेंगे, इसका पूरा फार्मूला और आंकिक प्रश्न कैसे हल करेंगे वो भी हम चर्चा करेंगे। लेकिन यदि आप पहली बार चैनल पे आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। बच्चों, ये जो मोलरता है, Molarity है, वो किसी विलयन में उपस्थित विलेय पदार्थ के सांद्रता को व्यक्त करने का माध्यम है। सांद्रता को व्यक्त करने के कई माध्यम हैं, जैसे मोलरता हो गया, मोललता हो गया, नॉर्मलता हो गया, फार्मलता हो गया, पीपीएम पार्ट्स पर मिलियन, ये सारे के सारे विलेय पदार्थ की सांद्रता को व्यक्त करने का माध्यम है। जैसे मैं बात करूं विलयन में, तो विलयन में दो घटक होते हैं, ये सबको पता है, थोड़ा सा देखिएगा नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। विलयन में दो घटक कौन-कौन से हैं? एक तो होता है विलेय जिसे घोला जाता है, और दूसरा होता है आपका विलायक जिसमें घोला जाता है। यदि हम विलेय को बात करें तो घटक बी से रिप्रेजेंट करते हैं, इसके घटक ए से रिप्रेजेंट करते हैं। अब बच्चों, जब इनके भार की बात आती है, मात्रा की बात आती है, जब भार की बात करते हैं तो इसको डब्ल्यू बी से रिप्रेजेंट करेंगे, इसको डब्ल्यू ए से रिप्रेजेंट करेंगे। लेकिन जब वहीं पे आणविक द्रव्यमान की बात करते हैं, द्रव्यमान की बात करते हैं, इसको एमबी से रिप्रेजेंट करते हैं, इसको एमए से रिप्रेजेंट करते हैं। अब इस विलयन में, इस विलयन में विलेय की मात्रा के आधार पर इसकी सांद्रता को व्यक्त किया जाता है। अब जैसे मैं कह दूं कि मेरे पास 1 लीटर विलयन है, 250 एमएल विलयन है, उसमें विलेय की मोल की संख्या कितनी है, तो यह बताएगा मोलरता। अब इसी के आधार पर परिभाषा बना दी जाती है कि किसी भी विलयन को पहले 1 लीटर से समतुल्य बनाते हैं, 1 लीटर में उपस्थित विलेय पदार्थ के मोलों की संख्या। मैंने आपको बताया ना कि मोलरता का मतलब है विलेय पदार्थ की सांद्रता को व्यक्त करने का एक माध्यम, अर्थात विलयन में कितना विलेय पदार्थ मिला हुआ है। जैसे एक ग्लास पानी में आपने 10 ग्राम शक्कर डाल दिया या कि 20 ग्राम शक्कर डाल दिया, 250 ग्राम शक्कर डाल दिया, तो वो जो शक्कर की मात्रा, मात्रा है वो बनाता है शक्कर के घनत्व को। घनत्व ही एक प्रकार से सांद्रता कहलाता है, और जितनी ज्यादा मात्रा में शक्कर मिलाते जाएंगे उसकी सांद्रता उतनी ही बढ़ती जाती है। ऐसे ही विलयन में विलेय पदार्थ के मोलों की संख्या जितनी होगी उसकी उतनी ही सांद्रता बढ़ती जाती है। तो इसी को व्यक्त करने का एक माध्यम हमने बना दिया मोलरता। मोलरता से मतलब मोल। देखो भाई, मोलरता शब्द से निष्कर्ष निकलता है मोल।
और यही मोल की संख्या, मोलरता से एक शब्द बनता बच्चों मोल, यही मोल की संख्या इसकी मोलरता को रिप्रेजेंट करेगा। ये मोल की संख्या यानी किसी विलयन के एक लीटर में उपस्थित विलेय पदार्थ के मोल की संख्या, विलेय पदार्थ के मोल की संख्या। अब ये मोल कैसे निकाला जाता है उस पर भी हम चर्चा करेंगे, लेकिन फिलहाल अभी इतना समझो कि किसी भी विलयन के एक लीटर आयतन में, हमने कहा भाई विलयन है, तो उस एक लीटर आयतन में विलेय पदार्थ, विलेय पदार्थ की मोल की संख्या कितनी है वो कहलाएगा आपका मोलरता। मोलरता क्या बच्चों? मोलरता, यानी एक लीटर विलयन में उपस्थित विलेय पदार्थ की मोल की संख्या ही आपकी कहला जाती है मोलरता। ठीक है, चीजें क्लियर है। किसी विलयन के एक लीटर आयतन में उपस्थित विलेय पदार्थ के मोलों अथवा ग्राम अणुओं की संख्या, वही चीज है ना, मोलरता कहलाती है। अब इसका जब हम फार्मूला तैयार करते हैं, थोड़ा सा देखिएगा, समय दीजिएगा तो क्लियर हो पाएगा, मजा भी आएगा। मोलरता को हम कैपिटल एम से रिप्रेजेंट करते हैं। बोला क्या है, किसी विलयन के एक लीटर आयतन में, यानी विलयन का, विलयन का, विलयन का लीटर में आयतन, लीटर यदि लिख दूं तो कोई दिक्कत तो नहीं, लीटर में आयतन, किसी विलयन के एक लीटर आयतन में उपस्थित विलेय पदार्थ के मोलों की संख्या, विलेय के मोलों की संख्या, मोलों की संख्या। ये हमने कहां से सूत्र बना दिया, ये हमने बनाया परिभाषा से कि किसी विलयन के एक लीटर आयतन में उपस्थित विलेय पदार्थ के मोल की संख्या ही मोलरता कहलाती है। लेकिन डायरेक्ट इसको हम सॉल्व नहीं कर पाते हैं, इसके लिए एक और सिस्टम लगाते हैं कि ये मोल की संख्या कैसे निकाली जाती है, ये मोल की संख्या कैसे निकाली जाती है। तो मोल की संख्या निकालने के लिए हमको पता होना चाहिए विलेय पदार्थ की मात्रा, विलेय पदार्थ की मात्रा, मात्रा मतलब जैसे पांच ग्राम दस ग्राम है ना, विलेय पदार्थ की मात्रा, विलेय पदार्थ की मात्रा, और इस मात्रा में विलेय का यदि हम विलेय का अणुभार का भाग दे दें तो मोल की संख्या निकलकर आ जाता है। ठीक है, मोल की संख्या निकालने का बेस्ट तरीका है पदार्थ कितना है और पदार्थ का अणुभार। अब देखो बच्चों, यदि इस लीटर को मिलीलीटर में बदलें, यानी आयतन है तो भी एमएल में यदि बदलेंगे तो इतना ध्यान रखना, यहां सौ का सॉरी एक हजार का गुणा करेंगे। यहां पे लोगों को सबसे ज्यादा कंफ्यूजन होगा, ये कैसे हो गया, ये कैसे हो गया। देखो भाई, जैसे ये लीटर है तो ये भी लीटर के बराबर होना चाहिए, लेकिन मिलीलीटर में जब हम एक हजार का भाग देते हैं तो लीटर के ही बराबर होता है। तो यहां पर हम भाग में ना लिख करके ऊपर लिख दिए हैं, क्योंकि हर का हर ऊपर जाकर के गुणा ही होता है।
चीजें क्लियर है ना कि मतलब हर का हर ऊपर जाकर के गुणा ही होता है। ये कंफ्यूजन क्रिएट होगा तो बताना, ये लीटर है तो ये लीटर है तो भाई लीटर के ही बराबर तो हमको बताना पड़ेगा, तो इसको हमने मिलीलीटर में बदला और जब भी मिलीलीटर में 1000 का भाग देते हैं तो लीटर के ही बराबर हो जाता है। तो यहां पर भाग ना देकर बच्चों इसको हमने ऊपर लिख दिया है, यहां पर भाग ना देकर ऊपर लिख दिया है, तो ये कंफ्यूजन क्रिएट नहीं होना चाहिए। अब विलेय पदार्थ की मात्रा को मैंने कहा ये भार जो मात्रा है उसको हम डब्ल्यू बी से रिप्रेजेंट करते हैं, इससे डब्ल्यू बी से, और अणुभार को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, एम बी से। विलेय पदार्थ की बात की जा रही है ना, गुणे 1000 बटे भी एम एल, यही आपके मोलरता का फार्मूला है। बताओ जरा किससे नहीं बनेगा। यहां पर देखो मैं सिस्टम से बता, विलेय की मोल की संख्या, विलयन का लीटर में आयतन, विलेय पदार्थ की मात्रा, मोल की संख्या कैसे निकालते हैं, विलेय की मात्रा बटे विलेय का अणुभार गुणा 1000। ये लीटर को जब हमने एमएल में बदला तो मिलीलीटर में 1000 का भाग देना पड़ता है, लेकिन नीचे भाग ना दे करके ऊपर रख दिए ना, क्योंकि हर का हर ऊपर जाकर गुणा ही होता है। ये डब्ल्यू बी बटा एम बी गुणे 1000 बटा भी एम एल, इससे निकलेगा आपका मोलरता। क्या निकलेगा बच्चों, मोलरता। चलिए कुछ आंकिक प्रश्न करेंगे तब तो क्लियर हो पाएगा। चलिए प्रश्न लेते हैं और मजा आएगा आपका। पहला प्रश्न देखिएगा, यहाँ पे हम केवल यहाँ पे मेथड करा रहे हैं, बाकी जब आपको एग्जाम देना होगा, एग्जाम टाइम पे बच्चों आपका एकदम मैराथन क्लास भी आएगा, ऐसा नहीं है इन सारे क्वेश्चन को फिर से करा जाएंगे। चलिए फिलहाल यहां पर प्रश्न देखिए, 5.85 ग्राम NaCl, ये विलेय है, ठीक है, 200 ml विलयन में घोला गया है। हल करते हैं, थोड़ा सा देखिएगा, चूंकि यहां पर NaCl की मात्रा दे रखी है, NaCl की मात्रा, NaCl मतलब विलेय, और मात्रा को हम WB से रिप्रेजेंट करेंगे क्योंकि विलेय की मात्रा कितनी है, 5.85 ग्राम, ठीक, ये एक चीज हो गया। अच्छा सर, NaCl का अणुभार कितना होगा? NaCl का अणुभार, अणुभार मतलब MB, ये कैसे निकलता है? सोडियम का होता है 23 और क्लोरीन का होता है 35.5, जिसको नहीं है तो याद कर लो, जिसको नहीं पता तो याद कर लो। जोड़ेंगे टोटल तो आ जाएगा अंठावन दशमलव पांच, ये चीज निकल कर आ गया, मतलब दो चीज तो हमें मिल गया। और दिया बच्चों 200 ml विलयन में घोला गया, मतलब भी ml भी दे के रखा है, कितना, 200 ml। तो हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है मोलरता। मोलरता का फार्मूला हमने पढ़ा है डब्ल्यू बी बटा एम बी गुणे एक हजार बटा भी एम एल। देखो भाई डब्ल्यू बी कितना है अपने पास, पांच दशमलव आठ पांच और नीचे अंठावन दशमलव पांच गुणे एक हजार गुणे एक हजार भी एम एल मतलब दो सौ एम एल। काट दो भैया, दो पंचे दस, पांच हो गया। देखो दशमलव हटाने का तरीका बताता हूं, ऊपर से भी दशमलव हटाऊंगा, नीचे से भी दशमलव हटाऊंगा। देखो दशमलव हटाने का तरीका, दशमलव के बाद एक अंक है मतलब एक जीरो ऊपर बढ़ेगा, दशमलव के बाद दो जीरो नीचे दो जीरो, सॉरी दशमलव के बाद दो अंक है तो नीचे दो जीरो बढ़ेगा, और ऑलरेडी पांच है, ये जीरो से जीरो कट गया, पूरा का पूरा कट गया, मतलब पांच बटा दस आया, यानी एक बटा दो आया, या कि यहीं से पांच में दस का भाग देते तो जीरो पॉइंट फाइव आ जाता। यही है आंसर। मेन यहां पर किन किन चीजों को ध्यान में रखना है, विलेय पदार्थ की मात्रा कितनी देर रखे डब्ल्यू बी, इसका आणविक द्रव्यमान यदि आपसे नहीं बन रहा तो फिर कुछ नहीं बनेगा, अणुभार कैसे निकालेंगे। इसलिए मैं कहता हूं कि एक से बीस तक अणुभार आप देख लेना, यूट्यूब पे सर्च करोगे, यदि लास्ट, लास्ट में shivsir लिख दोगे, Shiv Coaching Classes लिख दोगे तो आपको मिल ही जाएगा, भटकने की जरूरत नहीं है। एक से बीस तक कैसे ट्रिक्स याद करें। ये वी एम एल दिया रहेगा बच्चों, और ये फार्मूला आपको तैयार रहेगा तो आसानी से आपसे क्वेश्चन बन जाएगा। अब ये जो दूसरा क्वेश्चन मैं दे रहा हूं बहुत ही कम बच्चों से ये बनता है और कोई कर भी नहीं पाता है, क्योंकि इसमें कुछ भी नहीं दिया है कि H2O की मोलरता ज्ञात कीजिए। मोलरता ज्ञात करना इसका कुछ भी नहीं दिया है। तो यहां पर सबसे पहले हम बात करते हैं H2O की घनत्व। घनत्व इसकी कितनी होती है बच्चों, घनत्व तो यहां पर आपको याद रखना पड़ेगा। घनत्व होता है इसका एक ग्राम प्रति मिलीमीटर, प्रति मिलीमीटर है ना। मतलब यदि मैं इसकी मात्रा की बात करूं, यदि इसका मात्रा एक हजार ग्राम है, एक हजार ग्राम है, तो यह कितने में घुला होगा, क्योंकि एक ग्राम एक मिलीलीटर में घुला है, तो एक हजार ग्राम में, सॉरी एक हजार ग्राम जो है एक हजार मिलीलीटर में घुला होगा, ये निकल कर आ गया। और इसका आणविक द्रव्यमान, आणविक द्रव्यमान, आणविक द्रव्यमान, किसका आणविक द्रव्यमान, H2O की आणविक द्रव्यमान कैसे निकालेंगे भाई? H2O hydrogen का एक होता है, दो हाइड्रोजन तो दो हो गया, और ऑक्सीजन का सोलह होता है आणविक द्रव्यमान, तो सोलह और दो कितना हो जाएगा, अठारह हो जाएगा। मतलब ये किसके बराबर निकल कर आ गया, एमबी के बराबर। क्या क्या चीज चाहिए, डब्ल्यू बी, भी और एमबी, यही तो है भैया, इसके अलावा कुछ चाहिए ही नहीं। हमको निकालना है मोलरता। फार्मूला क्या होता है, डब्ल्यू बी बटा एमबी गुणा एक हजार गुणा एक हजार बटा वी एम एल। बताओ कौन बच्चा नहीं कर पाएगा। डब्ल्यू बी का मान भी एक हजार है, ठीक है, इसका मान भी एक हजार है, ऊपर एक हजार है ही है, और यहां पर सॉरी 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 इसका मान अठारह है ना, अठारह है भाई, ये अठारह है, तो यहां पर मैंने अठारह कर दिया, और वी एम एल का मान है एक हजार, पूरा का पूरा कट गया। जब आप 1000 में 18 का भाग दोगे तो पचपन दशमलव पांच पांच आएगा, ठीक है। इसको ऐसा भी लिख सकते हो या पचपन दशमलव पांच छह आता है, ये चीज भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो बच्चों ये कई बार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में भी पूछा गया है। तो H2O की मोलरता, ये मोललता भी इतना ही आएगा। यदि ऑब्जेक्टिव में पूछ दे H2O की मोललता या मोलरता तो दोनों सेम है, परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो इस तरीके से मैं जो भी क्वेश्चन करा रहा हूं उसका एक दो एग्जांपल्स भी करा रहा हूं, कम समय में समझा रहा हूं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर करें। इसका यदि हैंड रिटन नोट्स लेना है तो कंटेक्ट नंबर है nine six eight five two nine nine one four nine, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास। नहीं पता याद कर लो भाई तो लिख लो nine six eight five two nine nine one four nine. ये मेरा पर्सनल नंबर है, जिसको नोट्स लेना है तो कांटेक्ट कर सकता है। एक छोटा सा अमाउंट चार्ज लगता है, या हमारे डिस्क्रिप्शन पे ऐप का लिंक मिल जाएगा, वहां से भी आप नोट्स बाय कर सकते हो। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।